लो गाईज, वेलकम बेक टो मैं चैनल सेमेफेशन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे प्लाजो पैंट में पोकेट लगाएंगे बिल्कुल एजी तरीके से तो चलिए मैं बताती हूँ आपको कैसे बनाते हैं यह मैंने प्लाजो पैंट का फ्रेंट पार्ट लिया है याने कि आगे का पार्ट लिया है यह दोने हिस्से हैं हमारे तो इसके हमें सिर्फ राइट साइड में अपने सीधी हाथ की साइड में अपने पोकेट लगानी है है तो इस उपर के सैड हम मांक कर लेते हैं तो इसमें हम लगाएंगी दो इंच उपर के सैड छोड़ देंगे हम कि और उसके नेची हमें छे नेचे निशान लगाना हैं यहां तक यानकि यहां तक हमारा हाथ इसके अनल चला जाएगा तो तो इसके उपर हम लगाएंगे, तो इससे पहले हम इसके जोड लेते हैं, आसन जोड लेते हैं दोनों के, और अब हम आपने पोकेट का साइज नाप लेते हैं पहले, ये देखिए ये मैंने लिया है, जो हम मारा वेस्टेज होता है कपड़ा इसमें, वो लिया है मैंने, तो ये pocket का size लेंगे हम इसकी लंबाई लेंगे हम 13-inch की लेंगे जो dance में pocket लगती है पेंट के अंदर वो 14-inch में लगती है और ladies के pocket में लगती है 13-inch की तो उपर से हम mark करेंगे सड़े पांच इंच पर और नीचे से हम साइज करेंगे सड़े छे इंच पर इनको निला देंगे और नीचे से हम राउंड शेर दे देंगे इसको इस तरह से और अब इसको कट कर लेंगे हम कर चुकी है अब हम मजेन पर चलते हैं अब इसको हम लगा लेते हैं अपने पोकेट को कि फ्रेंड यह हमने अपने आसन को जोड़ लिया है और साथ में अपने प्लेट्स भी डाल दिये हैं ताकि हम यह बाद में दिक्कत ना आए इधर उदर ना हो जाए हमारी यह और अब जो हमने यह मार्क किया था राइड साइड में इसके उपर हम आदादाइंच पर मार्क करेंगे दोनों उपर भी और नीचे भी आदादाइंच पर मार्क करेंगे हम और उसके उपर हम कट लगा लेंगे यह जो आदाइंच का निशान है इसके उपर हम कट लगा ले कि यहां से हैं कट लगा लेना है दोनों साइड से और अब अपने पोकेट लेंगे हम और इसको हम उल्टा कर लेंगे, अपने पैंट को, और अब हम अपने पैंट, अब हम आपने पोकेट लेंगे, यह हमारा ऊपर का है, और यह है नीचे का, यह हमारा नीचे का है और यह उपर का है तो यह जो उपर का साइड है इसका हम रोंग साइड लेंगे और अपने राइड साइड में यानि कि हमारा सीधे पार्ट के अंदर यह हम अपनी पोकेट रखेंगे इस तरह से यह देखी और हम नीचे लगा लेंगे हमारा प्ला जो होगा रोंग और जो हमने माक किया था ये देखिए जो अदादा इंच पर हमने माक किया था यहाँ पर हम अपनी सिलाई लगा देंगे जो हमने कट लगा था पहले से ये जो हमने स्टीच किया यहाँ पर इसको अब हम ऐसे पलट देंगे जो हमने माक किया था इसके उपर से भी हम कट लगाएंगे जो हमारे मेन पार्ट में कट था तो ये कट हम दोनों में लगा देंगे इसके अंदर पोकेट के अंदर भी कट लगा देंगे हम यहाँ से यह हमारी पलटने के बाद यहाँ पर हमारा यह जो होल था यह बंद हो गया है और अब इसके उपर हम एक सिलाई और लगा देंगे जि यो हमारे निशान लगाया था यहां तक निशान के उपर तक हमें सिलाय लगाने हैं यह हमारी पक्की सिलाय लग चुकी है और अब हम आपने पोकेट को लेंगे यह देखेए यह हमारी पोकेट है और इसको हम इस तरह से रखेंगे गयों देखेए और दोनों को मिला देंगे यह देखें इस तरह से और अब इसके जो यह हमारे नीचे का साइड है इसको हम इस तरह से पलट देंगे और अंदर की साइड से हम इसको बंद कर देंगे यह देखी इस तरह से हम इसको बंद करेंगे अंदर की साइड से इसके उपर डबल सिलाई लगा देंगे हम ताकि हमरा पक्का काम हो जाएगा और अब इसको हम अंदर के साइट पलट देंगे तो रेखें ऊफजी है कि यह हमारी पोकेट इस तरह से हो जाएगी और अब इनको हम जोड़ सी ही देखीम ओधिये और अब इसके हम यहां से इसके ब Dubai ब्राबर अब से शिलाई लगा देंगे इसके उपर निचड़ानी तो हमारा यह बंद हो जाएगा हमारा मुँँ बंद हो जाएगा पोकेट का तो इसके यहां से लेके इसके बिल्कुल बराबर बराबर से सिलाई लगा देंगे देखे फ्रेंड यह हमारी पोकेट कुछी सतरे से हो जाएगी यह देखिए यह इसका फेस हो जाएगा यहां से और अब जो हमारा इसका जितना हमारा यह आतका है यह देखिए इसको हम सीधा कर लेते हैं यह देखी और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट कर देंगे और इसके बरबर बरबर से हम यहाँ से सिलाई लगा देंगे देख लेते हैं यह हमारा इक्वल है यहां से यहां से भी एक सिलाई लगा देंगे हम ताकि यह बंद हो जाए हमारी पोकेट यहां से कि फ्रेंड यह हमारी पोकेट बिल्कुल रेडी हो गई है और अब हम अपने बैक पार्ट में जोइंट कर देंगे यह देखिए पीठे से भी यह कितने बिल्कुल कि फिनिशिंग के साथ नजर आ रही है यह देखिए यह हमारी अंडर ग्राउंड फीडिंग है और यह देखिए यह हमारी पोकेट बन चुकी है यह देखिए और अब इसके अंदर हम अपना बैक पार्ट जोइंट कर देंगे जो हमारा पीछे का पाट है, इसको हम जोड देंगे, और जो हमने जो सिलाई लगाई उसके उपर से हमें सिलाई लगानी है, अगर इसके आगे लगाएंगे, तो यह हमारा इसका होल बंद हो जाएगा, यह सिलाई इसलिए लगाई जाती है, ताकि यह इसके उपर से हमें डब से हमारी रेडी हो गई है पोकेट यह देखी और यह इन्वीजिबिल पोकेट भी है और इसमें हम अपना मुबाइल भी अराम से डाल सकते हैं यह देखी यह देखी और इसका पता भी निचल रहा कि यहां हमारी पोकेट है तो आई होप यह आपको वीडियो पसंद आई होगी मैंने बिल्कुल एजी वे मैं आपको समझाया है अगर फिर भी आपको कोई प्रोब्लम आती है तो मेरे कोमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं मेरे से प